नमस्कार प्रिय दर्शकों, स्वागत है आप सभी का। और आज हम जानेंगे कि भगवान भास्कर को प्रसन्न करने के लिए रविवार के दिन ऐसा कौन सा उपाय करें ताकि भगवान सूर्य की विशेष कृपा हमें प्राप्त हो सके और हमारा सोया हुआ भाग्य जागृत हो जाए, हमारी किस्मत चमक जाए, हमारे भाग्य में चार चांद लग जाए। तो प्रिय दर्शकों, आइए जानते हैं कि आप भगवान सूर्य को प्रसन्न करने के लिए रविवार के दिन कौन सा ऐसा विशेष उपाय करेंगे जिससे भगवान सूर्य शीघ्र अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाएंगे। प्रिय दर्शकों, सनातन धर्म में सप्ताह के सातों वार किसी न किसी देवी देवता को समर्पित है। जैसे मंगलवार हनुमान जी के लिए, शनिवार शनिदेव के लिए, उसी प्रकार रविवार का दिन भगवान सूर्य का दिन माना गया है। यह दिन भगवान सूर्य को समर्पित है। तो प्रिय दर्शकों, इसीलिए रविवार के दिन सूर्य देव की विशेष पूजा अर्चना व उपासना की जाती है। वैदिक ज्योतिष में सूर्य ग्रह को ऊर्जा, आत्मविश्वास, नेतृत्व की क्षमता और आत्मा का कारक ग्रह माना गया है। ज्योतिष के अनुसार जिन जातकों की जन्म कुंडली में सूर्य ग्रह शुभ भाव में होते हैं, योग कारक अवस्था में होते हैं, मजबूत अवस्था में होते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को अपने जीवन में बहुत ख्याति मिलती है, प्रगति मिलती है। जीवन में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा की कमी नहीं होती। व्यक्ति सुख सुविधाएं एवं ऐशो आराम का जीवन जीता है। कुंडली में सूर्य के उच्च अवस्था में होने पर, यानी कि जन्म कुंडली में सूर्य जब मेष राशि में उपस्थित होते हैं, यदि आपके भी कुंडली में सूर्य मेष राशि में उपस्थित हैं तो आप प्रशासनिक कार्यों में विशेष सफलता प्राप्त कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, हमारे सनातन शास्त्र पुराणों में सूर्यदेव को अर्घ देने का विशेष महत्व बताया गया है। प्रतिदिन प्रातःकाल और विशेषकर रविवार के दिन सूर्यदेव को जल अर्पित करने से व्यक्ति के जीवन में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा और सुख शांति की प्राप्ति होती है। तो प्रिय दर्शकों, आइए आज हम जानते हैं कि रविवार के दिन सूर्यदेव का किस प्रकार से उपाय करें, कौन सा सबसे सरल व सुगम उपाय करें ताकि भगवान सूर्य की विशेष कृपा हमें प्राप्त हो और हमारे जीवन में लाभ ही लाभ मिल सके, हमारा सोया हुआ भाग्य जागृत हो जाए, भाग्य में चार चांद लग जाए। प्रिय दर्शकों, सबसे पहले तो आप भगवान सूर्य को अर्घ प्रदान करें। आइए जान लेते हैं कि आप भगवान सूर्य को किस प्रकार से अर्घ प्रदान करेंगे। आप प्रातः काल शीघ्र उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाइए। स्नान आदि करने के बाद उगते हुए सूर्य को जल देने के लिए एक तांबे के लोटा लीजिए, उस लोटे में जल भरिए, लाल चंदन मिलाइए, चावल एवं लाल पुष्प तथा दुर्वा मिलाकर प्रसन्न मुख से भगवान सूर्य की ओर मुख करके लोटे को अपने सिर के ऊंचाई से थोड़ा ऊपर लाकर या फिर सिर की ऊंचाई के बराबर लाकर सूर्य देव का कोई सा भी मंत्र बोलते हुए जल की धारा धीरे धीरे प्रवाहित कर भगवान सूर्य को तीन अथवा पांच अर्घ प्रदान करें। उसके बाद अपने हाथ में एक लाल पुष्प लेकर भगवान सूर्य का प्रार्थना करके पुष्प अर्पित कर दीजिए। प्रिय दर्शकों, भगवान भास्कर को प्रातःकाल अर्घ देकर नमस्कार करने से जीवन में आयु, आरोग्यता एवं धन धान्य की वृद्धि होती है एवं क्षेत्र, पुत्र, मित्र, तेज, वीर्य, यश, कांति, कृति, विद्या, वैभव और सौभाग्य आदि की प्राप्ति होती है। प्रिय दर्शकों, यदि आप रविवार के दिन लाल कनेर के पुष्प एवं रक्त चंदन से सूर्य देव की पूजन करें तो यह सबसे उत्तम होगा, जिससे आपकी जीवन की सारी तकलीफें शीघ्र अतिशीघ्र दूर हो जाएंगी। अब बात करते हैं दूसरा उपाय के बारे में, और वह सरल उपाय है आदित्य हृदय स्तोत्र का दिव्य पाठ। जी हाँ प्रिय दर्शकों, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ सभी प्रकार के पापों, कष्टों एवं शत्रुओं से मुक्ति दिलाने वाला तथा सर्व कल्याणकारी व ऊर्जा, आयु और प्रतिष्ठा को बढ़ाने वाला अति मंगलकारी विजय स्तोत्र माना जाता है। प्रिय दर्शकों, यह विजय दिलाने वाला विजय स्तोत्र है। यदि आप रविवार के दिन विधिवत आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करते हैं तो इससे आपके जीवन में अनेक कष्टों का एकमात्र निवारण उपाय है।
आपके जीवन के सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। इसके नियमित पाठ से असफलताओं पर विजय प्राप्त की जा सकती है। और इसी के साथ यदि आप इस पाठ के पश्चात श्री हनुमान चालीसा का भी मात्र एक पाठ कर लेते हैं तो फिर आप इस पाठ के प्रभाव के बारे में क्या कहना, फिर तो इस पाठ के पश्चात आप इसके प्रभाव से आश्चर्यचकित हो जाएंगे। इसके प्रभाव के बारे में मैं क्या कहूं। प्रिय दर्शकों, अब आइए जानते हैं आप तीसरा उपाय कौन सा करेंगे, रविवार के दिन आपको क्या करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, जिससे भगवान सूर्य की विशेष कृपा आपको प्राप्त हो सके, इसके संदर्भ में मैं आपको तीसरा उपाय बताने जा रहा हूं। रविवार का व्रत रखते हुए सूर्यदेव की उपासना आप किस प्रकार करेंगे जिससे भगवान सूर्य शीघ्र प्रसन्न हो जाएं। शास्त्रों में बताया गया है कि जो भी व्यक्ति रविवार के दिन सूर्य देव का व्रत रखता है उसकी काया निरोगी होती है और जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इसी के साथ रविवार के दिन सूर्य देव की व्रत कथा सुननी चाहिए। रविवार का व्रत करने से जीवन में मान सम्मान, धन लाभ और उत्तम सेहत की प्राप्ति होती है। प्रिय दर्शकों, आप भगवान सूर्य को प्रसन्न करने के लिए इस दिन यानी रविवार के दिन यथासंभव अपने सामर्थ्य के अनुसार दान भी कर सकते हैं। सनातन धर्म में दान करने का विशेष महत्व बताया गया है। तो प्रिय दर्शकों, यदि जन्म कुंडली में अशुभ अवस्था में पड़े हुए सूर्य को प्रसन्न करने के लिए आप सूर्य से संबंधित वस्तुओं का यथासंभव अपने सामर्थ्य के अनुसार दान कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि सूर्य से संबंधित वस्तुएं कौन-कौन सी है जिसका आप अपने सामर्थ्य के अनुसार दान करके भगवान सूर्य को प्रसन्न कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, सूर्य से संबंधित वस्तुएं हैं जैसे तांबे का बर्तन, लाल वस्त्र, गेहूं, गुड़, माणिक्य एवं रक्त चंदन आदि। इन सभी वस्तुओं का यथासंभव दान करें। इस उपाय को करने से भी आपकी जन्म कुंडली में सूर्य का दोष दूर हो जाता है, भगवान सूर्य की कृपा प्राप्त होती है एवं जीवन में ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। तो प्रिय दर्शकों, आप भी इन उपायों को अपनाकर भगवान भास्कर की विशेष अनुकंपा प्राप्त कर सकते हैं और अपने भाग्य को चमका सकते हैं तथा जीवन में सुख, शांति, समृद्धि तथा मान सम्मान पद प्रतिष्ठा सुगमता से प्राप्त कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। नमस्कार।